10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख रुपी किया गया है इससे छोटे कारवारियों विशेश रुप से महलाओं दलीत पिछडे आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा साथियों हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनुफेक्टरिंग हब बनाएंगे देश का MSME सेक्टर मद्यमबर्ग से जुड़ा हुआ है एक प्रकार से MSME सेक्टर की उनर्शिक मद्यमबर गही है और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से जादा रोजगार भी बिलता है छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है इस बजेट में MSME के लिए ईज अब क्रेडिट बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है मैनुफेक्टरिंग और एक्सपोर्ट इकोसिस्टिम को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है इकॉमर्स एक्सपोर्ट हब्स और फूर्ड क्वालिटी टेस्टिंग के लिए सो यूनिट्स ऐसे कदमों से वन डिस्टिक वन प्रोड़क भ्यान को गती मिलेगी साथियों यह बजेट हमारे स्टार्ट अप्स के लिए इनोवेशन इकोसिस्टिम के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है स्पेस एकोनोमी को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड रुपय का फंड हो एंजल टैक्स हटाने का फैसला हो ऐसे कई सारे कदम इस बजेट में उठाए गए हैं साथियों रिकोर्ड हाई कैपेक्स एकोनोमिका एक ड्राविंग फोर्स बनेगा बारान नए इंडस्टियल नोर्स देश में नए सेटलाइट टाउन्स का विकास और चौदा बड़े शहरों के लिए ट्रांजिस प्लांज इससे देश में नए एकोनोमिक हब विक्सित होंगे और बहुत बड़ी संख्या में नए रोजगार बनेंगे साथियों आज डिफेंस एक्सपोर्स रिकॉर्ड्स तर पड़ है इस बजेट में डिफेंस सेक्टर को आत्म निर्भर मनाने के लिए अनेत प्रावधान किये गए हैं आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्शन बड़ा है और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाय बनी हैं तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यम्वर के लिए कई अवसर लेके आता है इस बजेट में तूरिजम खेत्र फिर भी विशेश बल दिया गया है साथियों एंडिये सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यम्वर को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे इस बजेट में भी इंकम टैक्स में कटोती और स्टेंडर्ड डिड़क्शन में बुद्धिक का फैसला लिया गया है टीडियेस के नियमों को भी सरल किया गया है इन कदमों से हर टैक्स प्यर को अतिरिक्त बचत होने वाली है साथियों देश के विकास के लिए भारत के पूर्वी छेत्र का संपूर्ण विकास कि पूर्वो दय के विजण द्वारा हमारे इस अभ्यान को नई गती नई उर्जा मिलेगी हम पूर्वी भारत में कई महत्वपूर्ण इंफ्रसेक्टर जैसे हाई वेज़ बाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रोजेक्स का निर्मान कर विकास को नई गती देंगे साथियों इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है अन्न भंडारण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम के बाद अब हम वेजिटेबल प्रोडुक्शन क्लस्टर्स बनाने जा रहे हैं इससे एक और छोटे किसानों को फल्क सब्जियों अन्न उपज के लिए नए बजार मिलेंगे बहतर दाम मिलेंगे तो दूसरी और हमारे मद्यंबर के लिए फल्क सब्जियों की उपनब्दता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्चित होगा कृसिक छेत्र में भारत का आत्मनिर्भर बनना समय की मांग है इसलिए दलहन तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है साथियों देश में गरीबी समाप्त हो गरीब का सतक्ति करण हो इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुग गोशना की गई है गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाना तै हुआ है जन जातिय उन्नत ग्राम अभियान सेच्यूरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आदिवासी परिवारों को मुलबुत सुविधाओं से जोडा जगा इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पत्चीस हजार नए ग्रामिन छेत्रों को आल वेदर रोड से जोड़ेगी इसका अलाव देश के सभी राज्यों के दूर तराज गाउंगों को मिलेगा साथ क्यों आज का बजेट नए अवसर नई उर्जा लेकर आया है ये डेर सारे नए रोजगार स्वरोजगार के आउसर लेकर आया है ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फूचर लेकर आया है आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैटेलिस्क का काम करेगा विक्सित भारती एक ठोस नीव रखेगा सभी देश वाचियों को बहुत बहुत सुब कामना है